आज समाजवादी पार्टी का मैनिफेस्टो जारी हुआ है, उस पर Bharatiya Janata Party उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष केशव मौर्य जी पहले उस पर टिप्पणी देंगे। फिर बाद में जो Bharatiya Janata Party जो केंद्रीय चुनाव समिति ने जिन नामों को तय किया है उन नामों को हम पढ़ेंगे।
उत्तर प्रदेश में जंगल राज का प्रतीक बनी समाजवादी पार्टी के मुखिया आप कहूँ श्री अखिलेश यादव जी ने आज अपना घोषणा पत्र जारी किया है। सबसे पहले तो मैं अखिलेश जी से इस घोषणा पत्र के साथ आने से पहले उनसे कुछ सवाल भी मैं खड़े करना चाहता हूँ कि 2012 में जब सरकार में आना था, उन्होंने कहा था कानून व्यवस्था ठीक करेंगे। नंबर तो जरूर कुछ उन्होंने जारी कर दिए, लेकिन उत्तर प्रदेश में गुंडागर्दी पूरे चरम सीमा पर पहुंची। अपराधी सत्ता के संरक्षण में पूरे उत्तर प्रदेश में सपा सरकार के कार्यकाल में नंगा नाच करते रहे। महिलाओं के प्रति अपराध की घटनाओं की बाढ़ आ गई। जमीनों पर कब्जे, यह शायद ही उत्तर प्रदेश का कोई गांव, कोई शहर बचा होगा जहां पर समाजवादी पार्टी का झंडा लगा करके गुंडे और अपराधियों ने जमीनों पर, मकानों पर, दुकानों पर कब्जा न किया हो। इस सरकार में विकास कार्य पूरी तरह से ठप हो गया और यह कहने में मुझे कोई संकोच नहीं कि उत्तर प्रदेश का विकास न सपा कर सकती है न बसपा कर सकती है। उत्तर प्रदेश का विकास केवल और केवल भाजपा ही कर सकती है। जिस सरकार में सरकारी योजनाओं में भेदभाव करते हुए जाति और धर्म के आधार पर योजनाओं को चलाने का काम किया गया हो, पूरे प्रदेश में भेदभाव पैदा करने का काम किया गया हो, उस सरकार से उत्तर प्रदेश की जनता को कोई अपेक्षा नहीं है। पिछले दिनों समाजवादी पार्टी का एक हाई प्रोफाइल ड्रामा मेरे प्रदेश ने भी देखा है, मेरे देश ने भी देखा है और दुनिया ने भी देखा है। किस प्रकार से चाचा भतीजे, पिता पुत्र के बीच में झगड़े का एक नाटक खड़ा किया गया।
और किस प्रकार से जब उनकी सूची आई, उनके नाटक का पर्दाफाश हुआ। इन्होंने 2012 में जब चुनाव के मैदान में आए थे तो घोषणा पत्र लेकर के आए थे कि हम सबको लैपटॉप देने का काम करेंगे, जो इंटर पास करेंगे बच्चे, जो हाई स्कूल की परीक्षा पा, पास करेंगे उनको टेबलेट देने का काम करेंगे। लेकिन मैं अखिलेश जी से सवाल करना चाहता हूं, कहां गया आपका ये वादा जो आपने नौजवानों से किया था, इंटर पास करने वाले बच्चों से किया था, हाई स्कूल पास करने वाले बच्चों से किया था? कहां गया आपका वादा जो बेरोजगारी भत्ता देने का बात किया था? आज वो 24 घंटे बिजली देने की बात कर रहे हैं। जिन शहरों में 24 घंटे बिजली देने की बात कर रहे हैं, बेतहाशा कटौती इनके सरकार में हुई है। गांव की जनता तो बिजली से इतना त्रस्त हुई कि जो छोटे मोटे गांव के अंदर उद्योग धंधे चलते थे वह पूरी तरह से बंद हो गए और जो कोई बिजनेस करने वाले गांव के अंदर छोटे मोटे उद्योग चलाते थे वो पलायित कर गए। रोजगार का कोई अवसर अखिलेश यादव जी की सरकार में सृजित नहीं हुआ। उदाहरण के तौर पर लगभग साढ़े तीन सौ चपरासी के पद के लिए वैकेंसी निकली थी और उसमें लगभग 38 लाख लोगों ने आवेदन किया। इससे स्पष्ट संकेत है कि अगर चतुर्थ श्रेणी के पद के लिए उत्तर प्रदेश में कोई वैकेंसी निकलती है और उसमें 38 लाख लोग आवेदन करते हैं, उसमें पीएचडी धारक भी होते हैं, उसमें इंजीनियर भी होते हैं, तो इससे बड़ी कोई और जानकारी नहीं हो सकती कि उत्तर प्रदेश को बेरोजगारी के दलदल में अखिलेश यादव सरकार ने पूरी तरह से धकेल देने का काम किया है। इस सरकार में बहन बेटियां असुरक्षित, चाहे बुलंदशहर का राष्ट्रीय राजमार्ग का गैंग रेप का मामला रहा हो, चाहे मैनपुरी के अंदर चौराहे पर समाजवादी पार्टी से जुड़े हुए गुंडों के द्वारा महिला के साथ अपमानजनक व्यवहार का मामला रहा हो, चाहे अलीगढ़ और बरेली सहित प्रदेश के कई जिलों में लड़कियों को स्कूल जाने से इसलिए अपने को रोकना पड़ा क्योंकि उनको डर लग रहा था कि सरकार के रहते अगर हम कॉलेज जाएंगे तो सुरक्षित वहां से वापस आना मुश्किल हो जाएगा। पूरा उत्तर प्रदेश त्राही त्राही कर रहा है, कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त है। इस सरकार ने कहा हमने संतुलित विकास किया।
जरूर किया है अखिलेश यादव जी ने संतुलित विकास। अपराधियों का विकास हुआ है, गुंडों का विकास हुआ है, भू माफियाओं का विकास हुआ है, खनन माफियाओं का विकास हुआ है, भ्रष्टाचारियों का विकास हुआ है। इनके विकास में कोई असंतुलन नहीं है। बाकी सभी क्षेत्रों में जरूर संतुलन कायम करने में यह फेल हो गए हैं, लेकिन ऐसे तत्वों के संतुलित विकास में जरूर यह सफल हो गए हैं। आज प्रदेश के अंदर जिस प्रकार से स्वास्थ्य सेवाओं की स्थिति बनी हुई है, मैं समझता हूं कि जिस सरकार ने अपने स्वास्थ्य सेवाओं के लिए प्राप्त हुए धन का 14% भी जो ना खर्च कर सके, उसका वादा, इसे खोखला ही कहा जाएगा, खोखला वादा है, जनता को भरमाने वाला वादा है। और जनता श्री अखिलेश यादव सरकार के या समाजवादी पार्टी के घोषणा पत्र से भ्रमित होने वाली नहीं है। Bharatiya Janata Party के पक्ष में उत्तर प्रदेश की जनता खड़ी है। और मैं इस घोषणा पत्र पर टिप्पणी करते हुए यही कह, कहना चाहूंगा कि Bharatiya Janata Party आएगी तो गुंडागर्दी भी कम होगी, विकास भी होगा, जमीनों पर कब्जे करने वाले जो तत्व हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। महिलाओं के लिए सबसे सुरक्षित प्रदेश अगर कोई होगा तो मेरा उत्तर प्रदेश होगा। किसानों के लिए उन्होंने कहा हम किसान कल्याण कोष बनाएंगे। अखिलेश यादव जी, आप वह मुख्यमंत्री हो जिन्होंने राहत राशि का वितरण तक नहीं किया। किसान आज भी त्राहि त्राहि कर रहा, रो रहा है। आपने किसानों की उपज की खरीद नहीं किया, गन्ना किसानों के बकाये का भुगतान का कोई प्रबंध नहीं किया। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना देश के अनेक राज्यों में प्रारंभ हो गई, लेकिन उत्तर प्रदेश के अंदर आप प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना भी शुरू करने में असफल रहे। मेट्रो और एक्सप्रेस वे की बात करते हैं, अभी उत्तर प्रदेश की जनता को इसका ना कोई लाभ मिला है और ना मिलने वाला है। ये सैफई परिवार ने जरूर कुछ घंटे के लिए एक्सप्रेस वे का भी और मेट्रो का भी आनंद लिया है, लेकिन सारे अधूरे कार्यों को पूरा करके दिखाना, विज्ञापन वाले मुख्यमंत्री, शिलान्यास वाले मुख्यमंत्री, अपराधियों का संरक्षण करने वाले मुख्यमंत्री के रूप में देश के सबसे असफल मुख्यमंत्री के रूप में अगर कोई जाना जाएगा तो वो अखिलेश यादव जी को जाना जाएगा। और मैं यहां आज कह सकता हूं, उत्तर प्रदेश में सपा साफ होगी, बसपा का 2000 की तरह कहीं पता नहीं चलेगा, कांग्रेस का यूपी में कोई वजूद नहीं है। Bharatiya Janata Party 300 से अधिक सीटें जीत करके उत्तर प्रदेश में एक ऐसी सरकार देने का काम करेगी जिसकी उत्तर प्रदेश की जनता को लगातार प्रतीक्षा है। माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के हाथों को मजबूत करने के लिए, माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व को ताकत देने के लिए, माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो विकास योजना उत्तर प्रदेश के लिए पहुंचाई जाने वाली, उसमें ये बाधक के रूप में अखिलेश यादव जी ने काम किया है। वह योजनाएँ अगर प्रदेश में पहुँच पाती, पहुँचने दिया जाता तो आज उत्तर प्रदेश की तस्वीर कुछ अलग होती। लेकिन अखिलेश यादव जी ने मेरे उत्तर प्रदेश को बर्बाद करने का काम किया है, मायावती जी ने उत्तर प्रदेश को बर्बाद करने का काम किया है और सपा, बसपा, कांग्रेस यह तीनों भाजपा के खिलाफ सदा एकजुट थे, अभी भी एकजुट हैं, या तीनों एकजुट होंगे तब भी 300 से ज्यादा Bharatiya Janata Party सीटें जीत करके सरकार बनाएगी। मुझे इस संबंध में इतना ही कहना है। इस संबंध में कोई कुछ कहना है तो पूछ ले, अन्यथा फिर सूची के संबंध में।
मैं तो Bharatiya Janata Party की चुनाव जो समिति है उसके द्वारा एक सौ उनचास नाम 149 नेम्स जो है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2017 के लिए पहले घोषित हो चुके हैं। आज 155 नाम 155 नेम्स उसकी मैं घोषणा करता हूं। कैराना मृगंका सिंह, मेरठ कैंट सत्यप्रकाश अग्रवाल जो विधायक, तीन बार के विधायक हैं, उनको पार्टी ने टिकट दिया है। साहिबाबाद Bharatiya Janata Party के पहले विधायक भी रहे सुनील शर्मा जी। नोएडा उत्तर प्रदेश Bharatiya Janata Party के महामंत्री पंकज सिंह को नोएडा से दिया गया है। डिबाई डॉक्टर अनिता राजपूत, बढ़ापुर सुशांत सिंह, हसनपुर महेंद्र खड़गवंशी, सहसवान जितेंद्र, बिलसी बदायूं जिले में जो पड़ता है, आर के शर्मा, दातागंज राजीव सिंह बब्बू, मैनपुरी सदर अशोक चौहान, भोगांव राहुल राठौर, किसनी सुनील इंजीनियर, महोली शशांक द्विवेदी त्रिवेदी, करहल रमा शाक्य, सीतापुर राकेश राठौड़, हरगांव सुरेश राही, लहरपुर सुनील वर्मा, बिस्वा। यहां से पार्टी ने महेंद्र यादव को टिकट दिया। सेवता ज्ञान तिवारी, महमूदाबाद आशा मौर्य, सिधौली राम बख्श रावत, मिश्रिख रामकृष्ण भार्गव पहले प्रदेश में मंत्री भी रहे।
सवाइजपुर मानवेंद्र प्रताप रानू, शाहाबाद रजनी तिवारी ये एमएलए हैं, हरदोई राजा बख्श सिंह, गोपामऊ श्याम प्रकाश, सांडी प्रभास वर्मा, बिलग्राम मल्लाव मल्लावा आशीष सिंह आंसू, बालामऊ रामपाल वर्मा, संडीला राजकुमार अग्रवाल, बांगरमऊ कुलदीप सेंगर ये विधायक हैं, सफीपुर बम्बालाल दिवाकर, मोहान ब्रजेश रावत, भगवंत नगर। यहाँ से मित्रों उत्तर प्रदेश के जो मुख्य प्रवक्ता हैं और बहुत ज्ञानी और विद्वान हैं, उनको Bharatiya Janata Party ने हृदयनाथ दीक्षित जी को यहाँ से लड़ाने का फैसला लिया है, भगवंत नगर से। हाँ, भगवंत नगर से। पूर्वा राकेश उत्तम लोधी, मलिहाबाद जय देवी, बख्शी का तालाब अविनाश त्रिवेदी, लखनऊ पश्चिम सुरेश श्रीवास्तव जी, लखनऊ उत्तर नीरज ओरा, नीरज ओरा, लखनऊ पूर्व आशुतोष टंडन गोपाल जी जो अभी विधायक भी हैं और उत्तर प्रदेश के Bharatiya Janata Party के उपाध्यक्ष भी हैं, लखनऊ पूर्व से। लखनऊ मध्य पूर्व सांसद और वरिष्ठ नेता ब्रजेश पाठक को लखनऊ मध्य से लड़ाने का पार्टी ने निर्णय लिया है, लखनऊ मध्य से। इसी प्रकार से लखनऊ कैंट से जो अभी तक अभी विधायक हैं और वरिष्ठ नेता हैं रीता बहुगुणा जोशी जी को Bharatiya Janata Party ने यहां से लखनऊ कैंट से लड़ाने का निर्णय लिया है। कायमगंज अमर सिंह, अमृतापुर सुशील शाक्य, फर्रुखाबाद सुनील दत्त द्विवेदी, भोजपुर नागेंद्र सिंह, छिबरामऊ अर्चना पांडे, तिब्रा तिरवा कैलाश राजपूत, कन्नौज बनवारीलाल दोहरे, जसवंत नगर मनीष यादव, इटावा सरिता भदौरिया, भरथना, यहाँ से सावित्री कठेरिया चुनाव लड़ेंगी Bharatiya Janata Party की तरफ से। बिधुना विनय शाक्य, दिबियापुर लाखन सिंह, औरैया रमेश दिवाकर, रसूलाबाद यहाँ से निर्मला संखवार चुनाव लड़ेंगी Bharatiya Janata Party की तरफ से। अकबरपुर रनिया यहाँ से चुनाव लड़ेंगे प्रतिभा शुक्ल, सिकंदरा मथुरा पाल, भोगनीपुर यहाँ से विनोद कटियार, बिल्हौर भगवती सागर, ये भी पूर्व में मंत्री रहे हैं, बिल्हौर से चुनाव लड़ेंगे भगवती सागर जी। बिठूर अभिजीत सांगा, कल्याणपुर नीलिमा कटियार, सीसामऊ सुरेश अवस्थी, किदवई नगर महेश त्रिवेदी, घाटमपुर कमला रानी वरुण, यह सांसद हैं, रही है पहले पूर्व में सांसद रही हैं और अच्छा कार्यकाल रहा है। कुर्सी साकेंद्र वर्मा, बाराबंकी हरगोविंद सिंह, जैतपुर उपेंद्र रावत, दरियाबाद दरियाबाद से सतीश गर्ग, सतीश शर्मा चुनाव लड़ेंगे दरियाबाद से। हरचंदपुर कंचना लोधी, रायबरेली अनिता श्रीवास्तव, सलोन दल बहादुर कोरी, सरेनी धीरेन्द्र सिंह, ऊंचाहार उत्कर्ष उत्कर्ष मौर्य, माधवगढ़ मूलचंद निरंजन, कालपी नरेंद्र जादौन, उरई गौरीशंकर वर्मा, बबीना राजीव पारीछा, मऊ रानीपुर यहाँ से बिहारी लाल आर्य जी चुनाव लड़ेंगे। गरौठा जवाहर राजपूत, ललितपुर राम रतन कुशवाहा, मेहरौनी मन्नू कोरी, हमीरपुर अशोक चंदेल, राठ मनीषा अनुरागी, महोबा राकेश गोस्वामी, चरखारी बृजभूषण राजपूत, तिंदवारी ब्रजेश प्रजापति, नरैनी राजकरण कबीर, बांदा प्रकाश द्विवेदी, चित्रकूट चंद्रिका उपाध्याय, बिंदकी करण चहर पटेल, करण सिंह पटेल ये लड़ेंगे बिंदकी से।
हाँ हाँ, वही वही वही। इसमें से आ, आ, बहुत सारे लोग पूर्व में विधायक भी रहे हैं, सांसद भी रहे हैं, बहुत वरिष्ठ ये सब राजनेता लोग हैं। अयास अयासा से विकास गुप्ता, हुसैनगंज से रणवेंद्र प्रताप सिंह, इनको धुन्नी सिंह बोलते हैं उर्फ रणवेंद्र प्रताप सिंह धुन्नी सिंह, रामपुर खास नागेश प्रताप सिंह, बाबागंज पवन गौतम, कुंडा जानकी प्रसाद पांडे, पट्टी राजेंद्र प्रताप मोती सिंह जी, रानीगंज रानीगंज ये भी पहले विधायक कई बार रहे, रानीगंज धीरज ओझा, सिराथू पप्पू पटेल जो भंजनपुर, या यहाँ से लड़ेंगे मंजनपुर से, यह सुरक्षित सीट है यहाँ से लाल बहादुर मंजनपुर से, चायल से संजय गुप्ता, चायल से संजय गुप्ता, फाफामऊ विक्रमाजीत मौर्य, फूलपुर प्रवीण पटेल, करछना पीयूष रंजन निषाद। मित्रों, इलाहाबाद पश्चिम से आप सबके चिर परिचित Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय मंत्री, पहले प्रवक्ता रहे, इलाहाबाद पश्चिम से सिद्धार्थ नाथ सिंह चुनाव लड़ेंगे। हाँ, इलाहाबाद पश्चिम से। इलाहाबाद उत्तरी से हर्ष वाजपेयी जी, इलाहाबाद दक्षिण से नंद कुमार नंदी, नंद कुमार नंदी गुप्ता जी, इलाहाबाद दक्षिण से। बारह से डॉक्टर अजय भारती, कोरांव राजमणि कोल, तिलोई मयंकेश्वर सिंह, जगदीशपुर सुरेश पासी, गौरीगंज उमाशंकर पांडे, अमेठी गरिमा सिंह, इसौली ओम प्रकाश पांडे बजरंगी, जयसिंहपुर यहां से लड़ेंगे सीताराम वर्मा, लंबुआ यहां से देवमणि दुबे, कादीपुर राजेश गौतम, हैदरगढ़ बैजनाथ यादव, मिल्कीपुर बाबा गोरखनाथ, अयोध्या वेद प्रकाश गुप्ता, कटेहरी अवधेश द्विवेदी जी चुनाव लड़ेंगे वहां से, टांडा से संजू देवी जी, आलापुर अनिता कमल, जलालपुर राजेश सिंह, अकबरपुर चंद्र प्रकाश वर्मा, बलहा अक्षयवर लाल गौड़, नानपारा माधुरी वर्मा, मटेरा अरुण वीर सिंह, महसी सुरेश्वर सिंह, बहराइच अनुपमा जायसवाल Bharatiya Janata Party उत्तर प्रदेश के महामंत्री हैं और इनको बहराइच से अनुपमा जायसवाल को पार्टी चुनाव लड़ा, केंद्रीय चुनाव समिति ने लड़ाने का तय किया है। प्रयागपुर से सुभाष त्रिपाठी, भिनगा अलछेंदु कांत सिंह, श्रावस्ती रामफेरन पांडे, तुलसीपुर कैलाशनाथ शुक्ल, गै गैसणी शैलू सिंह, उतरौला राम प्रताप वर्मा, बलरामपुर सुरक्षित, यहाँ से पलटू राम, मेहनौन विनय द्विवेदी, गोंडा प्रतीक भूषण प्रतीक भूषण जी, कर्नलगंज अजय प्रताप सिंह लल्ला भैया, कर्नलगंज से लल्ला भैया, तरब तरबगंज प्रेम नारायण पांडे, मनकापुर रमापति शास्त्री Bharatiya Janata Party के वरिष्ठ नेता हैं, पूर्व मंत्री रहे हैं, मनकापुर से लड़ेंगे। गौर रमापति शास्त्री जी, गौरा प्रभात वर्मा, कपिल वस्तु श्याम धनी राही इटवा, सतीश द्विवेदी डुबरियागंज, राघवेंद्र प्रताप हरैया, अजय सिंह कप्तानगंज, चंद्र प्रकाश सीपी शुक्ला, रुधौली संजय जायसवाल, बस्ती सदर दयाराम चौधरी, महादेवा, यहाँ से चुनाव लड़ेंगे रवि सोनकर, मेहदावल, यहाँ से राकेश बघेल, खलीलाबाद दिग्विजय नारायण जय चौबे, घनघटा से श्री राम चौहान। मित्रों, यह कुल मिलाकर के जो हमने पढ़ा 155 नाम जो Bharatiya Janata Party ने आज उत्तर प्रदेश में 2017 की विधानसभा के जो चुनाव हो रहे हैं उनके लिए घोषणा की है। और जैसा मैंने बताया 304 नाम पूरे हो चुके हैं। सभी वर्ग को, सभी समुदाय, सभी वर्गों को इसमें प्रतिनिधित्व मिला है। और इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जिस प्रकार से प्रत्याशियों का चयन हुआ है, Bharatiya Janata Party की दो तिहाई बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में सरकार बनना तय है। एक बात मैं कह के, बस एक बात आपको कह के मैं अपनी बात समाप्त करना चाहूंगा, फिर आप जो पूछेंगे तो बता देंगे। वैसे तो आज कोई मित्रों, अभी मैं देख रहा था अखिलेश जी का मैनिफेस्टो जो केंद्र सरकार के बारे में कह रहे थे कि, कि मोदी जी ने कुछ किया नहीं, अच्छे दिन। मैं ये बताना चाहूंगा, उत्तर प्रदेश के लिए केंद्र की सरकार ने, केवल उत्तर प्रदेश की बात मैं कर रहा हूं, मुद्रा बैंक के तहत साढ़े चार करोड़ लोगों को उत्तर प्रदेश में लोन मिला। उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं। प्रधानमंत्री अपना जनधन अकाउंट के तहत तीन करोड़ तीस लाख लोगों के गरीबों के अकाउंट मिले। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति जीवन सुरक्षा के तहत एक करोड़ साठ लाख लोगों का इंश्योरेंस उत्तर प्रदेश की जब जहां तक बात कर रहा हूं, यह माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश के लिए काम हुआ। तेरह शहर स्मार्ट सिटी डिक्लेयर हुए हैं, इकसठ शहर अमृत सिटी डिक्लेयर हुए हैं, उस पर काम हो रहा है। उज्ज्वला के तहत हर वर्ग, हर जाति, हर धर्म, सभी लोगों को बिना डिस्क्रिमिनेट किए हुए सभी को गैस कनेक्शन मिल रहा है। और मित्रों, इसके साथ एम्स रायबरेली में, वाराणसी में भी में खुला। मतलब केंद्र के द्वारा इतने अधिक कार्यक्रम, इतने अधिक काम उत्तर प्रदेश में हुए हैं। मैं अखिलेश जी को कहूंगा कि पूरी की पूरी अगर मैं उनको जानकारी भी भेज देता हूं केंद्र के माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जो काम हुआ है उत्तर प्रदेश में, लेकिन इतना जरूर अपेक्षा करूंगा कि पांच साल में जो आपने किया प्रदेश के लिए, वह तो उत्तर प्रदेश की जनता को जानकारी देना चाहिए, क्योंकि पांच साल की जहां तक जनता को जानकारी है वह रिपोर्ट कार्ड में fail, F A I L A, fail word लिखा हुआ है, कुछ काम किया नहीं। इसलिए जो आज मैं सुन रहा था, आ, उन्होंने कहा, बाकी हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष जी सब मैनिफेस्टो के बारे में बोल चुके हैं जी। देखिए, एक बार Bharatiya Janata Party में कोई व्यक्ति ज्वाइन कर लेता तो सभी Bharatiya Janata Party के हो जाते हैं। सदस्यता ग्रहण ग्रहण कर ली तो सभी Bharatiya Janata Party के सदस्य हो गए। हाँ, पहले भी अभी और और भी टिकट कटी है, पहले सूची में भी, पहले सूची में भी टिकट कटे विधायक की। इस बार अभी देखिए पूरी सूची आने दीजिए, इसके बाद भी तब आपको बताएंगे हम। इसमें सीटिंग एमएलए में जब मैं पढ़ रहा था आपको तो एक एक सीट का नाम बता रहा था, वहां एमएलए भी आपको बता रहा था। अभी आपको हमारे कार्यालय से पूरी आपको आंकड़ा डिटेल दे दिया जाएगा। हाँ भाई, नहीं नहीं, जब अच्छे कैंडिडेट मिल जाएंगे तो Bharatiya Janata Party जरूर उनको, नहीं नहीं, Bharatiya Janata Party के पास जब उपयुक्त कैंडिडेट होंगे तो जरूर अवश्य चुनाव लड़ाएगी। हमारे कई राज्यों में आप देखिए अल्पसंख्यक वर्ग के मंत्री भी हैं। अभी राजस्थान में ही देखिए, वहां यूनुस खान केंद्र में वहां पे मंत्री हैं।
सुल्तानपुर शहर अभी घोषित नहीं है।
ठीक है, बता दिया, बता दिया। कौन seat number, seat number, seat number हम्म। जो मैंने नाम पढ़ा वो आपको पता चल गया, उसके बाद बाकी नाम है उन पर विचार विमर्श हो रहा है। हा? यह यह जो हमने देखे, यह जो हमने पढ़ी है, यह कुल मिलाकर के पांचवें चरण के नाम पढ़े हैं। और ये ना ओम प्रकाश, और इसौली से ओम प्रकाश पांडे बजरंगी को दिया गया है इसौली से। यह पांचवें चरण तक का हमने पढ़ा है आपको नाम। बाकी ये पांचवें चरण में भी कुछ नाम एक दुक्के बचे होंगे, बाकी जो नाम तय के हो जाएंगे वो आपको बताया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों। भैया इतनी बड़ी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, इसको चलाइए ना, कहां फंसे। Bharatiya Janata Party के सभी सहयोगी दल Bharatiya Janata Party के साथ में है।